आज हम बनाएँगे कढ़ाई पनीर। इसे हम घर के ही इंग्रेडिएंट्स से बहुत ही आसानी से और बहुत ही टेस्टी बना के तैयार करेंगे। अगर आपको मेरी ये आसान सी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में एक टेबलस्पून घी और एक टेबलस्पून तेल गरम करेंगे। घी से इस डिश का टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसमें थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता और हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। फिर हम इसमें आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे गोल्डन ब्राउन कलर होने तक। देखिए प्याज का कलर कितना अच्छा आया है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि इसका रॉ स्मेल चला जाए। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे बारीक काट के डालेंगे, इसको अच्छे से मिला देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक। फिर हम इसे अच्छे से मिला देंगे। फिर हम इसे थोड़ी देर ढक के पकाएँगे। चार से पाँच मिनट बाद देखेंगे टमाटर अच्छे से गल चुका है। अब हम इसे इस तरह से थोड़ा थोड़ा मैश करते हुए इसको अच्छे से मिला लेंगे। मसालों में हम एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक बड़ी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर का डालेंगे। इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिलाएँगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से फूल जाएँ और अच्छे से पक भी जाएँ। अब इन सारे मसालों को हम खुले में ही तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे। जब मसाला पैन से तेल छोड़ने लगे, तब समझ लेना कि हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें 200 ग्राम पनीर को ऐसे छोटे छोटे पीसेस में काट के डालेंगे। ऊपर से थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इन सारे मसालों को और पनीर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम पनीर को थोड़ी देर ढक के पका लेंगे। तीन से चार मिनट बाद हम ढक्कन निकाल के देखेंगे, हमारा पनीर अच्छे से फ्राई हो चुका है और मसालों के साथ अच्छे से कोट हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून और थोड़ा सा कसूरी मेथी को ऐसे क्रश करके डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स।
इस स्टेज में आप इसके जो खड़े मसाले हैं वो निकाल सकते हैं। पनीर की इस सब्जी को आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से हम इसमें डालेंगे ढेर सारा ताज़ा धनिया के पत्ते। इसको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स और अंत में हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम। ये मैंने घर की मलाई को, जो दूध के ऊपर जो मलाई रहती है, उसको अच्छे से फेंट के तैयार कर लिया है। आप चाहें तो पैकेट वाली क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाहर की पैकेट वाली क्रीम और घर की दूध में जो ऊपर मलाई रहती है, वो दोनों सेम ही होती है। उन दोनों का टेस्ट बिल्कुल सेम आता है। अब हम चलते हैं इसको सर्व करने के प्रोसेस में। देखिए हमारी पनीर की सब्जी कितनी टेस्टी और अमेजिंग बन के तैयार हुआ है। दिखने में भी कितना क्रीमी है और खाने में तो लाजवाब है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।